नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Indian Ayurvedic Doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त Vaidh_MKS। दोस्तों आज की वीडियो पर अपन बात करेंगे कि जो राजस्थान का जो ऑफिशियल शेड्यूल है, ठीक है, काउंसलिंग का, वो रिलीज हो चुका है, साइट पे अपडेट हो चुकी है, ठीक है। तो अपन उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा है कि office of chairman counselling board, मैंने डाउनलोड कर लिया। अगले वीडियो में बताऊंगा कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है, कैसे रूल रेगुलेशन देखने, कहाँ पे अपडेट आती है, वो सारी चीज़ें मैं बात बताऊंगा अगले वीडियो में। लेकिन इस वीडियो में अपन डिटेल से समझते हैं कि कब से रजिस्ट्रेशन होंगे, सेक-, सेकेंड राउंड होगा कि नहीं होगा, चॉइस फिलिंग कब होगी, लिस्ट कब आएगी, वो सारी चीज़ इस वीडियो में अपन क्लियर करते हैं। वीडियो थोड़ा लेंदी होगा लेकिन एक एक पॉइंट मैं आपको समझाते हुए चलूँगा, क्लियर। तो यहाँ पे देखिए लिख रखा है Tentative BAMS/BHMS मतलब आयुर्वेदा, होम्योपैथी, यूनानी और योगिक एंड नेचुरोपैथी की counselling schedule for all India quota, state quota और NRI Quota session 2023 और 24। ऑल इंडिया कोटा किसके लिए? प्राइवेट सीटों के लिए, मतलब प्राइवेट कॉलेजों के लिए। 15% का प्राइवेट कोटा होता है ना, उनके लिए। State Quota की 85% प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों के लिए। और NRI Quota किसमें होता है? NRI Quota होता है प्राइवेट कॉलेजों में 15%, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Registration form first round of all India quota, state quota, NRI quota. यहाँ पे देखो ध्यान से कि ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है कब स्टार्ट हो रहे हैं, 6 तारीख से। Applicable form will be complete up to ग्या-, दस P M and payment facility will be up to 12 बजे तक, मतलब रात, रात्रि 11 तारीख को रात के 12 बजे तक आप पेमेंट कर सकते हो और 10 बजे तक रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। कब से? आज से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, तो जल्दीबाजी मत करना, आराम से करना, सोच समझ के करना, ठीक है। Candidate who does not fill application form will not be eligible for allotment. अगर किसी बच्चे ने काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो वो बाद में क्लेम करेगा कि मैं भूल गया, कुछ भी गलती हो गई, तो वो मानी नहीं जाएगी, आपको रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, ठीक है। It is mandatory step for सबके उसमें प्रोसेस ऑफ अलॉटमेंट, मतलब सीट लेने के लिए आपको ये मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन तो कराना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे लिखा है देखो publishing of provisional list of verification, यहाँ पे देखिए पब्लिशिंग, एक मिनट, हाँ ओके, यहाँ पे देखिए एक मिनट, ये थोड़ा सा मेरा पेन चल नहीं रहा, पता नहीं भाई, हाँ अब चलेगा। Publishing provisional list of verification PWD मतलब हैंडीकैप, डिफेंस पैरामिलिट्री और एनआरआई। कोई बच्चे ने जैसे बोला कि मैं डिफेंस में, डिफेंस में हूँ, कोई मतलब उसके माता पिता सैनिक हो, सेना में हो, ठीक है, कोई एनआरआई हो, एनआरआई कोटे से लेना चाहता हो सीट प्राइवेट, और पीडब्ल्यूडी मतलब कोई फिजिकल हैंडीकैप हो, ठीक है, उनके लिए एक अलग से लिस्ट निकलेगी। कितनी तारीख को? 12 तारीख को। 11 तारीख तक तो रजिस्ट्रेशन है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद में आपने जो रजिस्ट्रेशन फीस पे की उसके बाद में आपने काम हो गया पूरा, तो एक लिस्ट आएगी, किस किन किन की आएगी, इन तीनों की आएगी, पैरा मतलब मिलिट्री वालों की, एनआरआई कोटे वालों की और पीडब्ल्यूडी वालों की, उनकी 12 तारीख को आएगी। फिर इनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे, ध्यान से सुनना, इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे जो फिजिकल हैंडीकैप है कि भाई सही भरा है कि नहीं भरा, वो बुलाएंगे जोधपुर, आपको कहाँ पे बुलाएंगे। Document verification before the counselling board Jodhpur P W defence paramilitary and NRI candidate as per notification available in the website. Original documents, आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ में लेके आने हैं, ठीक है। किसी ने मान लो कि फिजिकल हैंडीकैप का लगाया है तो वो आपको वहाँ जाना पड़ेगा। पैरामिलिट्री का लगाया तो डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे, हाँ मेरे पिताजी सैनिक हैं या फिर कोई सेना में कोई अफसर हैं, ठीक है। या फिर एनआरआई का लगाया तो आपको एनआरआई डॉक्यूमेंट दिखाने पड़ेंगे ओरिजिनल। कितनी तारीख को? चौदह तारीख को। कहाँ जाना पड़ेगा? जोधपुर। इसका एड्रेस क्या है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय जोधपुर करवड़ में आपको जाना पड़ेगा। जोधपुर जंक्शन पे आप जाओगे, वहाँ से एक नंबर बस जाती है यूनिवर्सिटी पे, एक मतलब एक नंबर बस में बैठ के आप इजीली जा सकते हो, ठीक है। ऑटो सुविधा भी अच्छी खासी है तो आप जा सकते हो। Publishing of provisional merit list of first round. अब ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद में एक लिस्ट आएगी पंद्रह तारीख को। क्या लिस्ट आएगी, उसमें क्या बताया जाएगा कि जितने भी बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कराया, जितने भी बच्चों रास्ता में मान लो कि एक हज़ार ने कराया, दो हज़ार ने कराया, तीन हज़ार ने कराया, चार हज़ार ने कराया, जितने भी बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कराया वो सारा यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी भाई आपकी रैंक कौन सी है। तो सॉरी, इस लिस्ट के अनुसार आपको कॉलेज अलॉटमेंट होगा। अब लिस्ट आ गई पंद्रह तारीख को। अब यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे होगी चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग। कितनी तारीख से? सोलह से अट्ठारह, सोलह सत्रह अट्ठारह, तीन दिन मिलेंगे आपको चॉइस फिल करने के लिए। और इसी समय आपकी सिक्योरिटी मनी जमा होगी जो पच्चीस हज़ार रुपये होती है। अभी मैं वीडियो बना दूंगा सिक्योरिटी मनी कितनी है, इन्फॉर्मेशन वाउचर बड़ा रीड करके। वैसे और, और हमेशा पच्चीस हज़ार होती है, लेकिन मैंने अभी पढ़ा नहीं, क्या पता आप चेंज कर दी हो, लेकिन पच्चीस हज़ार लगभग हर बार होती है। तो सोलह सत्रह अट्ठारह तीन दिन आपको चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी और सिक्योरिटी मनी जमा करानी पड़ेगी। डिपॉजिट यहाँ पे लिख रखा है, लिखा हुआ है नीचे देखो ध्यान से देखो, काउंसलिंग फीस इंडियन पच्चीस हज़ार must be deposit before the choice filling of the her here candidate may also opt for NRI seat according to information booklet. अगर किसी ने एनआरआई सीट भरी है तो ऑप्शन चुन सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखा है, लिखा हुआ है choice deposit the counselling fee and choice filling include the filling of saving the choice changing the fill choice multiple time allow till last date. अगर आपने मान लो कोई कॉलेज भर दिया और आपको उसको ऑर्डर चेंज करना है, मान लो, ध्यान से सुनना, मैं एक एक चीज़ क्लियर करते चल रहा हूँ कि मुझे ये कॉलेज पहले डालना है, ये तो गलती हो गई, तो आप लास्ट डेट है ना अट्ठारह से पहले पहले आप उसको चेंज कर सकते हो, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा अट्ठारह तारीख के बाद में, जैसे ही बारह बजेंगे उसके बाद में। काउंसलिंग फीस मैंने बताई थी पच्चीस हज़ार है, मैंने रीड नहीं किया था, सीधा मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, तो मैंने पता क्लियर क्लियर हो गया पच्चीस हज़ार है काउंसलिंग फीस, क्योंकि पिछले सात आठ साल से मैं काउंसलिंग करवा रहा हूँ। Publishing of first round allotment information on website, बीस तारीख को आपको जो चॉइस फिलिंग की है उसके अनुसार आपका अलॉटमेंट लिस्ट लेटर अपलोड हो जाएगी और लिस्ट भी अपलोड हो जाएगी, ठीक है। Reporting cum joining by candidate, तो आपको खाना जाना पड़ेगा रिपोर्टिंग के लिए, अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना पड़ेगा, डाउनलोड अलॉटमेंट लेटर, ठीक है।
Against first round counselling और deposit of original document prescribe remaining college fees through demand draft online in favour of chairman Ayush UG admission counselling board Jodhpur and to print out of application form with all original documents along with two set of photocopy self attested of documents of the office counselling board Jodhpur. देखो ध्यान से सुनना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखो मैं पेड काउंसलिंग भी कराता हूँ, पहले मैं क्लियर करता हूँ, बहुत से बच्चे मैसेज करेंगे वीडियो के बाद में सर ये कर दो वो कर दो, तो मेरी फ़ीस थोड़ी हाई है क्योंकि मैं थोड़ा सा इंटर्नशिप चल रही है तो बिजी शेड्यूल्स में लिए आपके लिए टाइम निकाल के वीडियो बना रहा हूँ, बात कर पाता हूँ। तो मेरी फ़ीस है जो ऑनलाइन, जो मतलब कि फ़ोन टू फ़ोन बात करना चाहता है उसके लिए दस हज़ार रुपये है, मतलब पाँच हज़ार रुपये तो अब और पाँच हज़ार रजिस्ट्रेशन के बाद। और कोई बच्चा बोलता है कि सारी काउंसलिंग मैं करवाऊँ, जैसे कि उसका फॉर्म भी मैं भरूँ, रिपोर्टिंग में भी साथ में रहूँ, ठीक है, मैं अपनी सी एल लगाऊँगा यहाँ पे, सब कुछ काम करने के पच्चीस हज़ार रुपये फीस है, तो पंद्रह हज़ार पहले है, दस हज़ार बाद में। क्लियर? तो अगर कोई फ़ोन से गाइडेंस लेना चाहता है तो पाँच हज़ार रुपये पहले पे कर देना, पाँच हज़ार रजिस्ट्रेशन के बाद में। आगे बढ़ते हैं वीडियो पे। आपको क्या करना है, जब रिपोर्टिंग करने जाओगे तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स तो लेके जाने हैं सारे, साथ में जो जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी दो फोटोकॉपी सेट लेके जाना है। तो दोनों दो फोटोकॉपी सेट जमा हो जाएंगे, ओरिजिनल जमा हो जाएंगे, और एक एक्स्ट्रा थर्ड कॉपी मतलब तीसरा सेट भी आपके पास होना चाहिए सारे डॉक्यूमेंट्स का। तो तीन फोटोकॉपियों के सेट चाहिए और एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए। अब आप बोलोगे सर एक क्यों करवा रहे हो ज़्यादा, एक आपके पास होना चाहिए, हमेशा आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स की एक एक फोटोकॉपी होनी चाहिए, क्योंकि दो डॉक्यूमेंट्स के सेट जो फोटोकॉपी है वो तो जमा हो जाएंगे, ओरिजिनल भी जमा हो जाएंगे, फिर आपके पास कुछ नहीं बचेगा, इसलिए एक एक्स्ट्रा सेट करवा के रखना। तो तीन फोटोकॉपियों के सेट, ठीक है, और एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको साथ लेके आने हैं। और जो फीस जमा होगी डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से होगी, डीडी जो बैंक में जाके बनवानी होती है, किस नाम से बनवानी है, चेयरमैन यहाँ लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, chairman Ayush UG admission counselling board Jodhpur, इसके नाम से जितनी भी फीस है वो जब अलॉटमेंट होगा तो फीस की लिस्ट आ जाएगी, तो उसका भी मैं वीडियो बना दूंगा। सारे वीडियो यहाँ पे मिलेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। लेकिन कोई बहुत से बच्चों को होता है कि हमको तो बात करनी है, गाइडेंस लेना है, कौन सी कॉलेज अच्छी है, मतलब अंदरूनी बात जाननी है, एक मतलब होता है ना कि साथ साथ चलना, तो उसके लिए पेड काउंसलिंग अवेलेबल है, सुविधा उपलब्ध है, तो लेकिन उसकी फ़ीस थोड़ी कॉस्टली है। मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ, कोई बच्चा बोले कि सर ये तो बहुत ज़्यादा है, तो मैं पहले ही क्लियर करता हूँ पाँच हज़ार रुपये तो अब है जैसे बात करने से पहले, और जब एडमिशन हो जाएगा उसके बाद में पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये मैं फीस लेता हूँ काउंसलिंग की, ये तो है ऑनलाइन। और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में साथ रहूँ, सारा फॉर्म भी मैं आपका फिल करूँ, सारे काम मैं करूँ, मतलब आप तो बस चिल करो कॉलेज मिलने तक, तो उसकी फ़ीस पच्चीस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार पहले, दस हज़ार बाद में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो वेरी वो इसमें लिखा हुआ कि भाई सेकंड राउंड होगा कि नहीं, सब question round to be notify later, मतलब आगे जो राउंड होंगे कि नहीं होंगे वो आपको पता लग जाएगा बाद में, अपडेट आती रहेगी। चैनल पे बने रहना, सारे वीडियो मिल जाएंगे। आई होप कोई भी कमेंट, कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर देना, मैं रिप्लाई करता हूँ, ऐसी बात नहीं है रिप्लाई नहीं करता हूँ। पेड काउंसलिंग कराता हूँ इसका मतलब नहीं कि रिप्लाई नहीं, सारे बच्चों के लगभग मैं रिप्लाई कमेंट्स रीड करता हूँ। अगर मैं रिप्लाई नहीं कर पाता तो मैं उसका संबंधित वीडियो बना देता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेदा। आगे बढ़ते रहो, ऐसे ही मिलते रहेंगे अपन बार बार। धन्यवाद।